नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Gupta dot com kitchen में। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसे नाश्ते की रेसिपी जो ऊपर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, जो कि खाने में बहुत ज़्यादा Tasty है। और इसको मैंने बहुत कम तेल मसालों में बना के तैयार किया है और इसके अंदर जो हमने स्टफिंग भरी है वो बहुत ही कम मसालों में बना के तैयार किया हुआ है। पर खाने में ये इतने ज़्यादा Tasty बने हैं, सच में एक बार इसको बना लेंगे तो बार बार बनाएंगे, ये मेरी गारंटी है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इसको बनाना। तो नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पर मैंने कच्चा चावल ले लिया है, जिसको कि दो से तीन पानी धो के साफ़ कर लिया है। उसके बाद में इसको मैंने पानी में भिगो के छोड़ दिया था दो से तीन घंटे के लिए। तो ये चावल बहुत अच्छे से फूल करके तैयार हो चुके हैं। तब मैंने इसका एक्स्ट्रा पानी हटा लिया है और चावल को हम एक मिक्सी के जार में डाल देंगे। तो चावल आप जो खाते हैं रेगुलर वही चावल ले लीजिएगा। अब इसमें हम डालेंगे आधा गिलास के जितना पानी और पानी डाल के इसका एक स्मूथ सा बैटर पीस करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरह का बैटर मैंने पीस करके तैयार कर लिया है और इसको एकदम स्मूथ सा पीसना है। तो इसकी जो कंसिस्टेंसी है कुछ इस तरह सी है। तो अभी मुझे थोड़ी सी ये गाढ़ी लग रही है। तो हम क्या करेंगे कि मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी को डाल देंगे और उसको हम अच्छे से धो के डाल देंगे बैटर में, क्योंकि मिक्सी के जार में बहुत ज़्यादा बैटर लगा हुआ था। तो इस तरह से बैटर मिक्सी के जार में से निकल जाएगा और इधर हमारा बैटर का कंसिस्टेंसी भी ठीक हो जाएगा। तो ये देखिए कुछ इस तरह का हमें बैटर चाहिए होगा, ना तो ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही ये पतला है। तो अभी इसको हम एक साइड में रख देते हैं दस मिनट के लिए। तब तक चलिए बहुत ही Tasty सी चटपटी स्टफिंग बना के हम तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने एक चम्मच जितना तेल गरम कर लिया है। यहाँ पर मैंने सरसों का तेल लिया है, आप कोई सा भी तेल ले सकते हैं। तेल के गर्म हो जाने पर इसमें हम आधा चम्मच की जितना डालेंगे जीरा। जीरे को खूब अच्छे से हमें चटका लेना है। तब इसमें मैं डालूंगी एक चम्मच अदरक को काट के। तो अदरक को आप कद्दूकस भी कर सकते हैं। कुछ देर के लिए इसे पका लेते हैं ताकि इसका जो कच्चा फ्लेवर है अदरक का वो ख़त्म हो जाए। तब इसमें हम कुछ कड़ी पत्ते डाल देंगे, इसको भी पका लेंगे कुछ सेकंड के लिए। और ये हमारा तड़का बहुत अच्छे से पक कर के तैयार हो चुका है। तब इसमें हम कद्दूकस किया हुआ आलू डाल देंगे। तो आलू को मैंने कद्दूकस करके दो से तीन पानी अच्छे से धो के ले लिया है। गाजर लिया है, उसको भी कद्दूकस कर लिया है। शिमला मिर्च डाल देंगे। तो शिमला मिर्ची को मैंने बारीक बारीक काट के लिया है।
अब यहाँ पर आप चाहें तो कुछ और भी सब्जियाँ ले सकते हैं। तो अब इसमें हम कुछ मसाले डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर डाल दिया है, थोड़ा सा गरम मसाला का पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर डालेंगे। बस इतने ही मसाले इसमें हम डालेंगे और ज़्यादा मसाले इसमें हम बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। थोड़ा सा नमक डालेंगे या फिर स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा। तो नमक यहाँ पर हम दो जगह इस्तेमाल करेंगे, इसलिए थोड़ा थोड़ा करके ही नमक डालें। अभी इसको हम पका लेते हैं कुछ देर के लिए, एक से डेढ़ मिनट ही लगेगा इसको पकाने में। और ये देखिए बहुत कम मसालों में बहुत ही Tasty चटपटी सी हमारी झटपट से स्टफिंग बन करके तैयार हो चुकी है। अभी इसको एक साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। और यहाँ पर हमारा बैटर भी अच्छे से सेट होकर के तैयार हो चुका है। तब इसमें भी हम कुछ सब्जियाँ डालेंगे। थोड़ा सा यहाँ पर मैंने कटा हुआ टमाटर डाल दिया है, टमाटर के बीज को हटा लिया है। थोड़ा सा प्याज है, दो हरी मिर्ची है, उसको हम डाल देंगे। बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ता डालेंगे। नमक डाल देते हैं आधा चम्मच के जितना। थोड़ा सा डालेंगे यहाँ पर हम चाट मसाला का पाउडर या फिर आधा चम्मच डाल देंगे। चार से पाँच चम्मच डालेंगे दही। दही को मैंने पहले से ही फेंट लिया है। और नाश्ता हमारा एकदम जालीदार बने, सॉफ्ट बने, उसके लिए हम डालेंगे दो पिंच मीठा सोडा, आधा चम्मच के जितना हम डालेंगे यहाँ पर तेल। और इन सभी चीज़ों को हम खूब अच्छे से मिला लेंगे। तेल डालने से हमारा नाश्ता सूखा नहीं बनेगा, ये अंदर से एकदम सॉफ्ट बन करके तैयार होगा। तो ये देखिए बैटर बिल्कुल रेडी है। अब चलिए हम नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने छोटा सा नॉनस्टिक पैन ले लिया है। बहुत थोड़ा सा इसमें हम तेल डालेंगे। तेल को गर्म हो जाने देते हैं। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे सरसों के दाने, थोड़ा सा सफ़ेद तिल डाल देंगे और इसको पैन में चारों तरफ फैला देंगे। उसके बाद में इसमें हम बैटर को डालेंगे। तो दो कलची मैंने बैटर को डाला है। बैटर को हम इस तरीके से फैला देते हैं पैन में और इसके ऊपर हम स्टफिंग डालेंगे जो कि हमने बना के रखा हुआ है। तो इस तरह से इसको हम फैला देंगे नाश्ते के चारों तरफ और वापस से हम बैटर को डालेंगे इसके ऊपर ताकि ये जो हमारी स्टफिंग है वो अच्छे से ढक जाए। तो इस तरह से डाल के इसको हम ढक देंगे।
तो गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर लेंगे और इसे कवर करके पकाएँगे कम से कम एक मिनट के लिए। एक मिनट के बाद में ढक्कन को हम हटाएँगे और नाश्ते को हम पलट देंगे। तो आप थोड़ी देर बाद में ही देखेंगे कि ये ऊपर से हल्का सा सूख गया है, मतलब कि ड्राई हो चुका है। तब इसको हम पलट देंगे और पलट के इसकी दूसरी साइड भी हम इसको सेक लेंगे। ऐसे ही हम थोड़ी थोड़ी देर बाद में दोनों साइड से पलट के सेक लेंगे। और यहाँ पर मैंने किनारी से थोड़ा सा तेल डाल दिया है नाश्ते के ऊपर। तो ये देखिए, दोनों साइड से हमारा नाश्ता जो है बहुत अच्छे से पक करके तैयार हो चुका है, ऊपर से एकदम क्रिस्पी हो गया है। अभी इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। अब बाकी के जितने भी हमारे नाश्ते हैं हम एक ही तरह से बना करके तैयार कर लेंगे। तो लीजिए दोस्तों, बहुत ही Tasty, चटपटी, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट नाश्ता बन करके तैयार हो चुका है। आप इसे बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में दे सकते हैं, सुबह के ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं। तो आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.